अगर आपकी जिंदगी में अचानक से मुसीबतों के पहार तूट पड़े हैं, अच्छी खासी जॉब चल रही थी लेकिन अचानक से कुछ हो गया कि बैक टू बैक प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो कौन से ऐसे रीजन्स है और कौन से ऐसे जबरदस तुपाय से हो जाएगा बेड़ा पार बदल जाएगी दशा की दशा जानेगे हम इस वीडियो में लेकिन असे पहले नमस्कार दोस्तों मैं शानसेट कैसे आप दोस्तों वीडी के मादियम से मेरी हड़कोशिश कि आपकी जिंदगी बातर सुन्दर माइंड ब्लोइग मैं बास्टिंग ठा बन जा देगा कि हमारी श्रापिद पत्री है क्योंकि उन्होंने एक लाक नब्बे हजार की पूजा बताई अब मैं आपको बता देती हूं श्रापिद पत्री क्या है ना पहली चीज तो यह है अगर हमारी पत्री में किसी भी तरीके से पहला गर चटा गर दसवा गर कई ना कई ज is very good for business also क्याते ना कारुबाहर के लिए भी बहुत अच्छा है और कही ना कहीं जॉब के लिए भी बहुत अच्छा है ऐसे लोगों को मुझे नहीं लगता जिन्दगी में कभी भी क्याते ना काम को लेकर कारुबाहर को लेकर किसी भी तरीके से problem आईगी अगर आईगी भी तो क्याते ना बड़ी temporary moment होगा फिर बेडापार होता चले जाएगा आगे आगे सिती बात है अब इसका दूसरा लक्षन अगर किसी भी क्याते ना दसवे घर का किसी भी तरीके से connection हो गया इस conjunction के साथ क्याते ना दुश्मन ग्रह के साथ तब भी दिकत आएगी वो दुश् अगर यह कही ना कही connected हो गया तो एक इंसान के अंदर कितनी भी capability है उसके अंदर कितनी भी हुनरता है वो कभी भी क्याते है ना सक्सेस उसको मिलने ही पाईगी कहा जाता है सही बात है लेकिन हम यहापर problem discuss करने के लिए नहीं बैठे क्यों और यह हो गया अब यह हो गया तो हम क्या करें है के नी सीधी बात है इसमें डरने की बात थोड़ा है अब एक और चीज़ आपको बता देती हूं देखो कितनी पते की बाते बताती है आपको अगर अगर तो क्याते है ना पिता का जो काम है कभी भी सफल होई नहीं पाया अगर पिता ये क्योंकि ये जो लक्षण होते हैं ये जो श्रापिज पत्री होती है या कहीं न कहीं ऐसे combinations है वो बचपत से एक इंसान को बहुत तगड़ेवे में हिट करेगा सही बात है कैसे बताती हूँ अगर आपके फादर का काम कभी भी काम कोई पनप ही निपाया अगर आपके फादर साब ने बार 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 काम क्याती ना बदले है लेकिन नहीं हो पाया फिर फिर श्रापित पत्री आपको पता चल जाएगा उसके सिम्टम से पता चल जाएगा सीधी बात है अगर आपकी पढ़ाई में हमेशा प्रॉब्लम्स आई हैं पढ़ाई कंप्लीट नहीं हो पाई श्रापित पत्री कही ना कई सिम्टम है और अगर श्रापित पत्री नहीं भी है य के लोगों को पता चल जाएगा है कि मैं स्कूल नी जाती चलो जो भी जो भी है न दिया 14 से लिकीती काम करने शुरू को बजपन से ही वो चीज पता चल जाती घर पर आटा नहीं शुरापित पतरिक ऐसा होता है बोलने वाली बातर नहीं ऐसा हुआ है ये मैं खुद इसकी क्यातना गवा हूँ, सीधी बात है, अगर मदर को, आपकी मदर को हमेशा से ही कही ना कही एक हस्बेंड का सुख नहीं मिल पाया, हस्बेंड होते वे भी, या बाइचान कोई सिचुएशन पैदा होगी, जैसे मदर के साथ ही, मेरे फादर में सिख चलेग then we got to know, मतलब कहने का मतलब है, शुरू से ही आपको ये संकट दिखेंगे, मा को धन से रिलेटेड सुक, मा को हेल्ट से रिलेटेड सुक नहीं मिल पाया अगर, सीधी बात है है ना, तो अगर बचपन से ही एक अपने बच्चे में भी ये सारे सिम्टम्स देख रहे हो, अप अब पहली चीज क्या है, पहली चीज तो वैसे तो दो तीन चीजे बतानी है बड़ी जबरदसी, लेकिन पहले मोटी वाली चीजे सारी चीजे कवर अप करती हूं है ना, जैसे मैंने आपको बताया हुआ है, देखो अब नया साल हमारा शुरू हुआ है, मारको अपना काम बनाना है, कोई गबराने वाली बात नहीं, जैसे एक आपने कपड़ा लेना है, है ना, एक आपने कपड़ा लेना है, कि मतलब कोई पुरोहिच जी की, या कुछ ऐसे करके, है ना, कोई अगर कपड़ा पी ले, रंग का कपड़ा, जिसमें दोती-कुरता बन जा इतना उस पे रखकर एक छोट ऐसा सोने का टुकड़ा या छोट ऐसा पीतल का टुकड़ा पीतल की चीज कोई भी कोई भी सोना नहीं फोर्ड कर सकते हैं कोई बात नहीं पीतल की चीज रख लो है कि नहीं अब इसको कहते हैं ना क्या कहते हैं बांध कर भ्रस्पतिवार के दिन कहते क्याते ना अपने मन से शमा माफी मांग करके मेरे से या मेरे जाने जाने कोई भूल हुई या कुछ भी हुई तुमेरे को का क्याते ना उपर वाले को अपना तरपन करके क्याते ना क्योंकि पास्ट लाइफ की तो चीजे हमको पता नहीं है कि नहीं अब प्रेजेंट की हो सक किसी के लिए कुछ नहीं हर बंदा अपनी एक सोल जर्णी पर हर हम कुछ वह चीजे मिल रही है जो हमने क्या आते हैं ना शायद संचित कर्मों में जाने जाने कुछ चीजे कर दी ओ अब एक इंसान का चलना फिर ना लोग उससे कैसे करेंगे वह लोगों से करेंगा सब तो ग पैरेजन करना ना कुछ करना बात कतम हो गई एक और चीज आपको बताओं सड़क से हैं सड़क से सड़क पर चलते हैं ना अगर कव्य का क्याते ना पंख मिल जाए बहुत अच्छा मतलब बहुत अच्छा मैं अभी जल्दी के चकर में वह दिखाती है आपको मैंने कैसी अभी मंत्रित करके रखा हुआ है क्याते ना अगर बहुत वह कहते ना चीजें असान नहीं होती बोलने वाली बात होती है यह जो चंद्र राहू चंद्र शनी यह जो combinations होते हैं ये एक इंसान को depression से भी आदा मार देता है मतलब क्याते हैं खतम अंदर अंदर वो क्याते हैं फिजिकल पेन तो क्या ही होएगा जो एक emotional pain क्याते हैं वो situations आगे आएंगी वो चीजे बनेंगी असान नहीं है पर मुश्किल भी नहीं है है ना मैं आपको बताती हूँ जैसे सड़क पर चल रहे हैं पहली बातों को वो की सेवा करनी शुरू करो वे एकदम धाकडवे में क्याते है ना जेब में आपको एक बात बताऊं जेब में अगर अगर सौर पे हैं और अगर आपने 90 रुपे भी कर दिया ना ये क्या क्याते हैं मतलब क्याते हैं जो उपर वाले की जो देन है उन पे आप ये सोचना कि ये जो ये जो 10 रुपे सिर्फ आपके रह गए उसमे काम चला लो ये एक बहुत बड़ा इंवेस्टमेंट है इसका जो ढूंड ढूंड के आपका पता पूछ पूछ के क्याते ना ऑपर्चुनिटी आपके आगे आएंगी ना खुद देख लेना मैं नहीं बहुती सिर्फ आज करोगे बस देख लेना फिर ऐसे यह तो वैसी लान है न अब कवे का पंखले आओ ठीक है अब आपने इक टोरी में जैसे जो मिले रास्टे से नग गए है करो इसकी तो कोई मूली नहीं है करोड़ो तो छोड़ी दो अर्बों खर्बों की चीज बताने जारी है आज आपको बहुत लखी चार्म जिसको बोलती है कवे का पंक लाकर उसको गंगा जल से अच्छे से दो देना आपने अब आपने इसका कोई दिन नहीं है कि na YouTube क्यान केसर के सफेज चंदन हो गया है ना इसका जो वह मिक्सचर होता है हल्दी-केसर से इसके उपर पूरा लेप कर दो सच्ची कह रही हूँ अब मैं वो दिखाना बूल गई आपको अब आपने एक हजार आठ बार क्याती है ना इसको अभी मंत्रित करना है एक हजार आठ बार जो मंत्र बताने जारी हूँ ऐसा जादूई वेसे काम करेगा आप भी उधर बैठे मैं भी उधर बैठी मंत्र बताती हूँ ओम नमा कमाक्षिये नमा सर्व मंगलाए नमा शिवाए ओम क्राम क्रीम क्रॉम रीम श्रीम फट स्वाहा ये एक हजार आठ बार अगर कर दिये इसको अपना कहते ना फोल्ड करकर अपने बास भी रखते हो अपनी जेब में भी रखते हो या कहीं पर भी पूजास्थान में भी रखते हो आप अब ये पाखंड की दुकाने बोलेंगे हाई हाई कवे का पंक यह हाई भूत पीछे लग जाएगे तुम्हारी ऐसी तैसी मैनी इनको जवाब किया देना एक हंडी बोलते मिटी की हंडी 18,000 में कहते मिटी की हंडी बाद होगे तुम्हारा ये हो जाएगा अरे अरे तुम तो इतने बड़े सितारे बन जाओगे बस ये पुखराज ले लो या किसी को बोलेंगे तुम्हारा चीजे हैं वाक्षी करेंदे देखेंब देखो आरे का मैं कितनी जबरदस्त चीजे बता रही हैं आरे का शाइना जंतरमन मिरिकल पे आप उसको सबस्क्राइब करो और क्या कियते और भी चीज़े डिसकस करेंगे यह चीज़े करो बहुत बढ़िया है कि नहीं चालो वाइश चानल को सब्सक्राइब करो मेरा दिल अपने दिल से जोर दो विजह को लाइक करो लाइक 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 आप मुझे लाइक करोगे युनिवर्स आपको लाइक करेगा हर बंदा आपको लाइक करेगा और शेयर करो शेयर इसले करो से आपके सिंदगे ही ठा हो जाए ओके देन बबाई नमस्कार